Hey guys, welcome to BE BANKER. मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं आपके लिए लेकर के आ गई हूं 26 मार्च की current affairs बिल्कुल ताज़ा ताज़ा। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो red bell icon, red button को दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही आप हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो guys, which of the following actresses has won the best actress in Filmfare Award 2019? निम्नलिखित में से किन, किस अभिनेत्री ने फिल्म फेयर पुरस्कार 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है? तो ऑप्शन ए गाइस, इसका आंसर है ऑप्शन ए आलिया भट्ट। तो दो, 23 मार्च 2019 को जियो गार्डन में सिक्सटी फोर्थ फिल्म फेयर अवार्ड का आयोजन किया गया, जिसमें जो अभी रिसेंटली जो पिक्चर आई थी राजी, उसकी, उसकी जो एक्ट्रेस हैं आलिया भट्ट, उनको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड से नजा-, नवाजा गया। चलिए देख लेते हैं अब दूसरा question. Every year World Tuberculosis Day is observed on which day to raise public awareness about the devastating health, social and economic consequences of TB. TB के विनाशकारी स्वास्थ्य, सामाजिक और आर्थिक परिणामों के बारे में सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष विश्व क्षय रोग, गाइस टीबी को हिंदी में क्षय बोलते हैं, ठीक है, विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल हम लोग टीबी डे के रूप में मनाते हैं, तो इसका आंसर है 24 मार्च, ऑप्शन ए 24 मार्च। तो हर साल विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च को टीबी के विनाशकारी स्वास्थ्य, सामाजिक और आर्थिक परिणामों के बारे में सार्वजनिक रूप से जागरूकता बढ़ाने और वैश्विक टीबी महामारी को समाप्त करने के प्रयासों को बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। तो मार्च दो हज़ार, मतलब 2019 में थीम क्या था? थीम था वर्ल्ड टीबी डे का इट्स टाइम, मतलब अब बहुत हो गया, चलिए टीबी को रोकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं guys. Who administrated the oath of office to Justice Pinaki Chandra Ghosh as country's first Lokpal? तो अभी रिसेंटली किस, किन्हों, किसने देश के पहले लोकपाल के रूप में जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष को पद की शपथ दिलाई? ठीक है, तो ये है आपका आंसर है president of India, option A, ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो अभी रिसेंटली राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने देश के पहले लोकपाल के रूप में जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष को पद की शपथ दिलाई, ठीक है, और ये समारोह जो है आपका वो राष्ट्रपति भवन में आयोजित किया गया था।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Who was elected as the president of Basketball Federation of India in March 2019? March 2019 में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो इसका आंसर है गाइस के गोविंदराज जी। के गोविंदराज जो है वो हमारे अभी नए चुने हुए basketball federation of India India के अध्यक्ष हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Which of the following entered into a partnership with ICICI Lombard General Insurance to provide cyber insurance cover for mobile wallet users? निम्नलिखित में से किसने मोबाइल वॉलेट उपयोगकर्ताओं के लिए साइबर बीमा कवर प्रदान करने के लिए बीमा company ICICI Lombard General Insurance से साझेदारी की? ठीक है, तो ये इसका आंसर है मोबीविकी। तो गाइस बेसिकली ये कि अभी जो है हम लोग बहुत सारा बहुत ज़्यादा मोबाइल वॉलेट जो है बहुत ज़्यादा प्रचलन यूज़ में आ गया है, है ना। तो उसका साइबर मतलब साइबर तरीके से मतलब इंटरनेट पे, क्योंकि हम लोग इंटरनेट पे काम करते हैं तो साइबर सिक्योरिटी जो मतलब इंटरनेट पे जब आप हैं तो आप सिक्योर हैं, इस चीज़ को इसको कवर करने के लिए है ना आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ किन्होंने साझेदारी की है, मोबीविकी ने साझेदारी की है। तो अब आप जब भी मोबीविकी यूज़ करेंगे तो आप समझ जानेंगे, आप अगर बीमा कवर लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि आप सेफ हैं, आप सिक्योर हैं, तो आपका अकाउंट बिल्कुल भी थ्रेट में नहीं है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who among the following was appointed as Deputy Chief Minister of Goa in March 2019? निम्नलिखित में से किसे मार्च 2019 में गोवा के उप मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था? तो गाइज इसका आंसर है ऑप्शन ए पवन कल्याण, जिनको उप मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि गोवा के करंट सर्विंग सीएम जो थे मनोहर पारिकर, उनका देहांत हो चुका है, तो अब उनका जो पदभार है वो कोई और संभालेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। According to World Airport Traffic Rankings for 2018 released by Airport Council International, which is ACI, Indira Gandhi International Airport has now become the world's dash, dash busiest airport. ठीक है, विश्व हवाई अड्डा यातायात रैंकिंग के अनुसार एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल ACI द्वारा जारी 2018 के लिए इंदिरा गांधी इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अब दुनिया का डैशवा सबसे व्यस्त हवाई अड्डा बन गया है। तो गाइज इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट मैं बता दूं आपको ये दिल्ली में है, ठीक है। और ये कई बार वर्ल्ड में कई सारे रैंकिंग्स में कई सारे अवार्ड्स इसको मिल चुके हैं, न्यूज़ में हमेशा बना रहता है, है ना, अपने कार्बन कंट्रोल के लिए और अपने जितना बड़ा है वो उसके लिए, इको फ्रेंडली है इसके लिए, ठीक है। तो फिलहाल अभी इस क्वेश्चन में जो बात हो रही है A C I which is airport in council international जो है उन्होंने अपनी रैंकिंग निकाली है कि दुनिया में जितने भी व्यस्त एयरपोर्ट्स हैं उनकी रैंकिंग में दिल्ली का जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो कितने नंबर पे आता है, तो उसे बारहवां स्थान प्राप्त है। मतलब पूरे विश्व में जितने भी व्यस्त एयरपोर्ट्स हैं, जितने भी व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, उनमें जो है जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो बारहवें स्थान पे आता है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Who won the Australian Grand Prix in March 2019? तो मार्च 2019 में ग्रैंड प्रिक्स जो टूर्नामेंट हुआ था उसके विनर जो हैं वो कौन रहे हैं? तो उसके विनर जो हैं वो हैं ऑप्शन ए वेल्टेरी बोटस। ये जो है ये विनर रहे मार्च 2019 में जो ग्रैंड प्रिक्स खेला गया था उसके। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who will retire from international cricket after 2020 T twenty world cup? 2020 T twenty विश्व कप के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से कौन संन्यास लेगा? रिसेंटली गाइज एक क्रिकेटर ने ये अनाउंस किया है कि उन्होंने वे 2020 के बाद अन, ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लेंगे, ठीक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो होने वाला है उसके बाद वो क्रिकेट से संन्यास ले लेंगे। तो इसका आंसर है guys option A Lasith Malinga, ठीक है। इसको याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्पोर्ट्स से रिलेटेड जब क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है फिलहाल अभी के current affairs के लिए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं आगे। FIFA banned former Ecuadorian football federation which is F E F president for life in March 2019। FIFA ने मार्च 2019 को पूर्व इक्वाडोर फुटबॉल महासंघ विच इज़ एफ ई एफ के अध्यक्ष पर जीवन के लिए आजीवन प्रतिबंध लगा दिया, ठीक है। तो इक्वाडोर के, इक्वाडोर फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट हैं उन पे, आ, उन मतलब, आ, आजीवन, ये लगा दिया गया। फीफा ने, फीफा ने जो है उन पे आजीवन ना, मतलब वो अब कभी काम नहीं कर पाएंगे इस फेडरेशन में, है ना, उन पे आजीवन प्रतिबंध लगा दिया गया। तो इसका आंसर कौन सा है? इसका आंसर है ऑप्शन ए Luis Chiriboga is the answer, ठीक है, Luis Chiriboga is the answer आपका। इन इनके ऊपर फीफा ने जो है वो प्रतिबंध लगा दिया गया है, वो अब आजीवन प्रतिबंध लगा दिया गया है, वो अब सर्व नहीं कर पाएंगे। तो गाइज इसमें मैंने तीन इम्पॉर्टेंट स्पोर्ट्स के क्वेश्चन कराए हैं। ऐसे तो सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, पर स्पोर्ट्स में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है, बट मैंने कोशिश की है कि आप ताकि ना भूले, कहानी के माध्यम से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है यहाँ पे। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही। बने रहिए BE BANKER के साथ। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए, thank you so much for watching, stay tuned to BE BANKER.